नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Gaadi Start की एक और नए वीडियो में। तो गाइज अगर आप इस साल बाइक परचेज करने का सोच रहे हो और आप कंफ्यूज हो Kawasaki Ninja 300 और Kawasaki Ninja 400 के बीच में, तो ये वाली वीडियो गाइज आपके लिए होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपके इन दोनों बाइक से रिलेटेड काफी सारे डाउट को सॉल्व करने वाला हूं। और इस वीडियो को देख के आपको ये तो क्लियर हो ही जाएगा कि आपको इन दोनों में से कौन सी बाइक को परचेज करना चाहिए। तो गाइज अगर आप चैनल पर न्यू है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा। तो चले गाइस अब बिना आपका समय गवाए वीडियो करते हैं जल्दी से शुरू। तो यहाँ पर हम सबसे पहले कंपेयर करते हैं इन दोनों ही बाइक्स की लुक्स को। तो यहाँ पर गाइस आपको Kawasaki Ninja 300 की कुछ इस तरह की लुक्स देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको उस बाइक के फ्रंट में हेलोजन बल्ब हेडलाइट देखने को मिलती है और आपको उस बाइक के रेयर में एलईडी टेललाइट देखने को मिल जाती है। और इस बाइक का जो ओवरऑल लुक है वो काफी शानदार है। और गाइस आपको ninja 300 कैसी लगती है ये तो आपको हमें प्लीज comment करके बताना है। और यहाँ पर जो Kawasaki Ninja 300 है वो मार्केट में तीन कलर में अवेलेबल है, lime green, candy lime green और इबोनी ब्लैक। और वहीं अगर बात की जाए Kawasaki Ninja 400 की, तो यहाँ पर गाइस Kawasaki Ninja 400 में आपको फ्रंट में ड्यूल एलईडी हेडलाइट देखने को मिलती है। और वहीं अगर बात की जाए इस बाइक की रेयर की, तो यहाँ पर आपको उस बाइक के रेयर में एलईडी टेललाइट देखने को मिल जाती है। और गाइस यहाँ पर Kawasaki Ninja 400 का भी लुक काफी शानदार है। यहाँ पर इस बाइक की जो लुक्स है वो इंस्पायर्ड है Kawasaki ZX की सीरीज से। इसके अलावा गाइस यहाँ पर जो Kawasaki Ninja 400 है वो मार्केट में अभी दो कलर में अवेलेबल है, एक लाइम ग्रीन और सेकंड है मेटालिक कार्बन ग्रे। और यहाँ पर आपको इन दोनों में से कौन सी बाइक का लुक सबसे ज्यादा शानदार लगा ये तो आपको हमें प्लीज comment करके बताना है। यहाँ पर बात करते हैं इन दोनों ही बाइक्स के इंजन के बारे में, तो आपको Kawasaki Ninja 300 में 296 CC twin cylinder 4 stroke 8 valve liquid cooled BS6 engine देखने को मिलता है। और ये जो इंजन है वो 39 PS की पावर प्रोड्यूस करता है, वो भी 11000 आरपीएम पर। और यहाँ पर आपको उस बाइक से 26.1 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिलता है, वो भी 10000 आरपीएम पर। और वहीं गाइस अगर बात करें Kawasaki Ninja 400 के बारे में, तो यहाँ पर आपको Kawasaki Ninja 400 में 399 CC twin cylinder 4 stroke 4 valve liquid cooled engine देखने को मिलेगा। और यहाँ पर ये जो इंजन है वो 45 PS की पावर प्रोड्यूस करेगा, वो भी 10000 आरपीएम पर। और यहाँ पर आपको उस बाइक से 37 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिलेगा, वो भी 8000 आरपीएम पर। और यहाँ पर आपको इन दोनों बाइक्स में 6 स्पीड गियरबॉक्स देखने को मिलेगा। और यहाँ पर अगर बात करें कि कौन सी बाइक का पिकअप सबसे बढ़िया है, तो यहाँ पर गाइस Kawasaki Ninja 400 का जो इनिशियल पिकअप है वो काफी ज्यादा है। और Kawasaki Ninja 400 का कम वेट होने की वजह से ये जो बाइक है वो अपनी टॉप स्पीड काफी जल्दी अटेन कर लेती है। और यहाँ पर आपको Kawasaki Ninja 300 में 17 लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिलता है। और वही गाइस अगर बात करें Kawasaki Ninja 400 के बारे में, तो यहाँ पर आपको इस बाइक के अंदर 14 लीटर का फ्यूल टैंक देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर बात करें इन दोनों बाइक्स के वेट के बारे में तो यहाँ पर ninja 300 का 179 केजी का कर्व वेट है। और वही गाइस अगर बात करें ninja 400 के बारे में तो इस बाइक का 168 केजी का हमें कर्व वेट देखने को मिल जाता है। और कम वेट होने की वजह से ये जो बाइक है वो काफ़ी तेज चल पाती है। इसके अलावा गाइस अगर बात की जाए इन दोनों बाइक्स के माइलेज और टॉप स्पीड के बारे में तो यहाँ पर गाइस आपको ninja 300 से 25 से लेकर 27 किलोमीटर पर लीटर के अराउंड की माइलेज देखने को मिलती है। और वहीं अगर बात करें Kawasaki Ninja 300 की टॉप स्पीड के बारे में तो इस बाइक की 170 प्लस के आसपास की हमें टॉप स्पीड भी देखने को मिल जाती है। और वहीं गाइस अगर बात करें ninja 400 के बारे में तो इस बाइक से आपको 20 से लेकर 23 के आसपास की माइलेज देखने को मिलती है, वो भी वन लीटर पेट्रोल में। और यहाँ पर गाइस इस बाइक की 190 प्लस किलोमीटर पर आवर के आसपास की मैक्सिमम टॉप स्पीड भी हमें देखने को मिल जाती है। और गाइस किसी भी बाइक से माइलेज निकालना वो डिपेंड करता है कि आप अपनी बाइक को कैसे चलाते हो। इसके अलावा गाइस जैसे कि दोनों ही बाइक ट्विन सिलेंडर इंजन के साथ आती है तो चलिए एक बार इन दोनों बाइक से एग्जॉस्ट नोट को सुना जाए और चेक करते हैं कि कौन सी बाइक में सबसे दमदार एग्जॉस्ट है। तो गाइस आप बेहतर एक्सपीरियंस के लिए अपने हेडफोन का यूज़ कर सकते हो।
तो अच्छी थी कंट्रोल करके बाद अच्छी है।
तो यहाँ पर बात करें इन दोनों बाइक्स के फ्रेम और सस्पेंशन सेटअप के बारे में तो यहाँ पर आपको ninja 300 का जो फ्रेम है वो देखने को मिलता है डायमंड फ्रेम डिज़ाइन के ऊपर। और यहाँ पर आपको उस बाइक के फ्रंट में देखने को मिल जाते हैं टेलीस्कोपिक फॉक्स सस्पेंशन, जिनकी रोड का डायमीटर है 37 mm का। वहीं अगर बात करें इस बाइक के रेयर सस्पेंशन सेटअप के बारे में तो यहाँ पर आपको रेयर में fully adjustable gas charge monoshock suspension देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर गाइस अगर बात करें ninja 400 के बारे में तो यहाँ पर इस बाइक का जो फ्रेम है वो आपको देखने को मिलता है स्टील ट्रैलिस फ्रेम डिज़ाइन का। और यहाँ पर गाइस आपको ninja 400 में वही सेम सस्पेंशन सेटअप देखने को मिलता है, जो कि गाइस अब ninja 300 में आ रहा है। बट यहाँ पर जो फ़र्क है वो है कि जो ninja 400 में रेयर सस्पेंशन सेटअप है, उनका जो ट्रैवल है वो थोड़ा सा कम है। अगर इसको कंपेयर किया जाए Kawasaki Ninja 300 से। इसके अलावा गाइस अगर बात करें इन दोनों बाइक्स के ब्रेक सेटअप के बारे में तो यहाँ पर आपको ninja 300 में फ्रंट में देखने को मिलती है 290 mm की फ्रंट में डिस्क ब्रेक और आपको उस बाइक के रेयर में देखने को मिल जाती है 220 mm की रेयर में डिस्क ब्रेक। और यहाँ पर गाइस अगर बात करें ninja 400 के बारे में तो यहाँ पर आपको उस बाइक में देखने को मिलता है 286 mm की डिस्क ब्रेक और आपको उस बाइक के रेयर में देखने को मिलती है 193 mm की डिस्क ब्रेक। इसके अलावा यहाँ पर गाइस आपको इन दोनों ही बाइक्स में पेटल टाइप डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाती है और यहाँ पर as a safety point of view आपको इन दोनों ही बाइक्स में ड्यूल चैनल एबीएस देखने को मिल जाता है, जो कि गाइस राइडर की सेफ्टी को काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज कर देता है। यहाँ पर बात करें टायर साइज़ के बारे में तो यहाँ पर आपको Kawasaki Ninja 300 में फ्रंट में देखने को मिलता है 110 mm सेक्शन का टायर और यहाँ पर आपको उस बाइक के रेयर में देखने को मिलता है 140 mm सेक्शन का टायर। और वहीं गाइस अगर बात करें ninja 400 के बारे में तो यहाँ पर आपको उस बाइक के फ्रंट में देखने को मिलता है 110 mm सेक्शन का टायर और आपको उस बाइक के रेयर में देखने को मिलता है 150 mm सेक्शन का टायर। इसके अलावा यहाँ पर आपको इन दोनों ही बाइक्स में फ्रंट और रेयर में 17 इंचेस के व्हील देखने को मिल जाते हैं और गाइस यहाँ पर इन दोनों ही बाइक्स में आपको काफ़ी सुंदर अलॉय व्हील का डिज़ाइन भी देखने को मिलता है। और यहाँ पर अगर बात की जाए इन दोनों ही बाइक्स के डायमेंशन के बारे में तो जो भी इन दोनों ही बाइक्स के डायमेंशन में डिफरेंस है, वो गाइस आप अपनी स्क्रीन के ऊपर अभी देख रहे होंगे। यहाँ पर बात करते हैं कंसोल के बारे में तो यहाँ पर गाइज़ आपको ninja 300 में कुछ इस तरह का सेमी डिजिटल कंसोल देखने को मिलता है। और यहाँ पर गाइज़ आपको इस कंसोल के अंदर जो आरपीएम है वो एनालॉग कंसोल में शो होती है। इसके अलावा जो भी टाइम हो गया, स्पीड हो गया, ट्रिप मीटर हो गया और ऐसी ढेरों सारी इन्फॉर्मेशन आपको उस बाइक के छोटे से डिजिटल मीटर में शो जाती है। और गाइज़ कुछ इस तरह के आपको Kawasaki Ninja 300 के हैंडल बार के ऊपर स्विच देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर अगर बात करें Kawasaki Ninja 400 के कंसोल के बारे में तो यहाँ पर गाइस आपको इस बाइक में भी सेमी डिजिटल कंसोल देखने को मिलता है, जिसके लुक काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पर आपको आरपीएम डायल इंडिकेटर एनालॉग में शो हो जाता है। इसके अलावा guys gear position indicator, time, speed और ऐसी काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस बाइक के डिजिटल मीटर में शो हो जाती है। और इसके अलावा कुछ इस तरह के आपको इस बाइक के हैंडल बार के ऊपर स्विच देखने को मिलते हैं। यहाँ पर अगर बात करें इन दोनों बाइक्स के प्राइस के बारे में तो यहाँ पर Kawasaki Ninja 300 का जो अभी एक्स शोरूम प्राइस चल रहा है, वो है थ्री लाख थर्टी सेवन थाउज़ेंड और ये वाली बाइक आपको ऑन रोड लगभग थ्री लाख नाइन्टी थाउज़ेंड के आसपास की पड़ती है। और ये जो ऑन रोड प्राइस है, वो गाइस आपका स्टेट टू स्टेट वेरी करता है। और वहीं अगर बात करें Kawasaki Ninja 400 के बारे में तो इस बाइक का भी एक्स शोरूम प्राइस चल रहा है फोर लाख नाइन्टी नाइन थाउज़ेंड और ये वाली बाइक आपको फाइव लाख फिफ्टी थाउज़ेंड के आसपास की ऑन रोड पड़ जाती है। तो यहाँ पर गाइज़ अब सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि इन दोनों बाइक्स में से कौन सी बाइक को परचेस करना वैल्यू फॉर मनी है। तो गाइज़ अगर आपके पास काफ़ी ज़्यादा पैसा है और आप किसी भी बाइक पर छह लाख रुपए आसानी से खर्च सकते हैं तो गाइज़ आप डेफिनेटली Kawasaki Ninja 400 को परचेस कर सकते हो। वही गाइज़ अगर आपका बजट कम है और आपका ड्रीम है कि आप एक दिन कावासाकी की कोई भी बाइक को ऑन करो तो गाइज़ आप डेफिनेटली Kawasaki Ninja 300 को परचेस कर सकते हो। इसके अलावा गाइज़ अगर आप Kawasaki Ninja 300 को परचेस करते हो तो आपके अप्रोक्सीमेटली दो लाख अमाउंट सेव हो जाता है। अगर आपका प्लान था Kawasaki Ninja 400 को परचेस करने का, बाकी गाइज़ अगर बात की जाए परफॉर्मेंस के बारे में तो नो डाउट Kawasaki Ninja 400 का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी ज़्यादा है, बट यहाँ पर Kawasaki Ninja 300 भी कम नहीं है। सो आई होप गाइस कि आपको ये वाला कंपैरिजन अच्छा लगा होगा। तो गाइस अगर आपको ये वाला कंपैरिजन अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और गाइस आपको इन दोनों में से कौन सी बाइक सबसे ज़्यादा बढ़िया लगी, ये ज़रूर आप हमारे साथ comment में शेयर कीजिएगा। तो चलिए गाइस अब आपसे बहुत ही जल्द मुलाकात होगी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। आपका दिन शुभ रहे।